क्या आप प्रेग्नेंट हैं, गर्भवती हैं और आप जानना चाहती हैं कि आपके गर्भ में पल रही संतान लड़का है या लड़की है, तो इसके लिए मैं आपको स्वप्न शास्त्र के ऐसे कुछ लक्षणों के विषय में बताने वाला हूं, जिन लक्षणों को देखकर आप समझ सकते हैं कि आपके गर्भ में पल रही संतान लड़का है या लड़की है। क्योंकि स्वप्न शास्त्र में बताया गया है गर्भ में संतान होने पर कौन सी संतान है, उसी के अनुरूप सपने गर्भवती महिला को देखने को मिलते हैं। जी हाँ, बहुत ही आसान और सरल तरीका है, बस आपको उन सपनों को समझने की आवश्यकता है। आप इस बात को आसानी से समझ जाएंगे। मैं कुछ ऐसे सपने बताऊंगा जो सिद्ध करते हैं कि आपके गर्भ में पल रही संतान लड़का ही है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप चैनल पर हैं, वीडियो को देख रहे हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए उपयोगी ऐसे वीडियो हमेशा आपके अपने यूट्यूब चैनल महाकाल तंत्र ज्योतिष पर लेकर आता रहता हूं। तो चलिए बिना विलंब किए प्रारंभ करते हैं। जब भी कोई महिला गर्भवती होती है और उसके गर्भवती होने के बाद एक से तीसरे महीने के बीच ही संतान का, गर्भ में पल रही संतान का लिंग का निर्धारण होता है कि उसकी गर्भ में पल रही संतान लड़का है या लड़की है। जी हाँ, इसी के हिसाब से गर्भवती महिला को स्वप्न भी आते हैं और उन स्वप्नों से सिद्ध होता है कि वह लड़का है या लड़की है। तो पुत्र संतान होने के कुछ लक्षण जो स्वप्न शास्त्र में बताए गए हैं, उनसे संबंधित कहा गया है कि जब भी गर्भ, गर्भ में आ, कोई संतान होती है तो वह स्वयं स्वप्न के माध्यम से आपको बता देती है कि वह लड़का है या लड़की है। तो जैसे आप सपने देखते हैं, यदि आप अपने घर परिवार के किसी मृतक परिजन को या पूर्वज को देखते हैं या किसी भी प्रकार के कोई पूर्वज या पितृ को स्वप्न में देखते हैं तो समझ जाइए कि आपके गर्भ में पल रही जो संतान है वह पुत्र संतान ही है। इसी के साथ साथ यदि स्वप्न में आपको भगवान विष्णु के दर्शन होते हैं और, और यदि नंदी बैल के दर्शन अगर आपको स्वप्न में होते हैं पहले महीने से लेकर तीसरे महीने के बीच अगर इस प्रकार के दृश्य आपको देखते हैं तो आप समझ जाइए कि आपके गर्भ में पल रही संतान पुत्र ही है। इसी के साथ साथ किसी देवता के मंदिर में यदि आप पूजन कर रहे हैं, दुग्ध से अभिषेक कर रहे हैं, दूध से अगर अभिषेक आप भगवान महाकाल का कर रहे हैं तो समझ जाइए कि आपके गर्भ में पलने वाली जो संतान है वह पुत्र ही है। इसी के साथ साथ स्वप्न शास्त्र में ये भी बताया गया है कि यदि आप अपने सपने में बच्चों के खिलौने को देखते हैं और वह खिलौने और पुत्र संतान से संबंध रखते हैं, विशेष रूप से वस्त्रों को इस संबंध में जरूर माना गया है। यदि आप स्वप्न में बच्चों के कपड़े देखते हैं और उसी के साथ-साथ यदि आप अपने सपने में किसी वैवाहिक कार्यक्रम को देखते हैं और उस वैवाहिक कार्यक्रम के बाद उन नव दंपत्ति को पुत्र संतान उत्पन्न हुए आप देखते हैं, या फिर अपने सपने में आप यह सुनते हैं कि आपके किसी परिचित व्यक्ति को पुत्र संतान का जन्म हुआ है, तो यह भी इस बात का संकेत देता है कि आपके घर में भी पुत्र संतान का जन्म होने वाला है, अर्थात आपके घर में, आपके गर्भ में पल रही जो संतान है वह पुत्र संतान ही है। आशा करता हूं आप इन लक्षणों को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। और इसी के साथ साथ आप अपनी जन्म कुंडली के अध्ययन से जान सकते हैं अपनी पुत्र संतान योग के विषय में। तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें, वही नंबर जो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, उसी नंबर पर आप अपनी जन्म कुंडली या हाथ की रेखाओं का अध्ययन कराकर अपने पुत्र संतान के योग के विषय में जान सकते हैं। अगले वीडियो में पुनः मिलेंगे, तब तक के लिए जय महाकाल। जाते जाते Subscribe जरूर कर दीजिए।